गोरकपुर न्यूज के सरप्रायो जखे मठ्पू मंगलम टावर गोलगर गोरकपूर प्रतिन युक्ति पर वापस जारें के पहले जनपत के चिला अधिकारी के विजोंदर पांजिया ने गोरगपूर न्यूस के माध्यम से किया अपने कारेकाल के उपलब्दियों को साजा मुख्यमंतری, गोरगपूर की जनता, मेडिया सहित, अनलोग के प्रतीज अताया आभार कहा जनपतवासियों का मिला भरपोर्स सहयोग, गोरगपूर का सभी छेत्रों में हुआ है विकास चार बच्चों की अम्मा ने अपने प्रेमी के संग मिलकर की थी अपने पती की गला रेत कर हत्या का प्रयास आरोपी पत्नी और उसके प्रेमी को क्यांट पुलस ने किया करिफतार आला कतल चाकू किया बरामत एसपी सीटी ने किया घटना का संसनी खेश खुलासा ट्रेन की पट्री पर संदिक परिस्टियों में मिला यूती का शौप और इजन्यों ने लगाया हत्या का आरोप एसपी नॉट ने कहा रेलवे के मेमो में की गई है आत्मत्या की पुस्टी पोस्ट मार्टरम रिपोर्ट के बाद होगी सिती इस पस्ट 24 जुलाई को गोपालपूर बजार में ग्राम बंचाइद अधिकारी अनीश हुमार हत्याकान के चार अभ्यक्तियों को गोला पुलस ने किया गरफतार एसपी साउथ ने कहा शिश अभ्यक्तियों की भी होगी जल्द गरफतारी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माद्यम से लकनाउसे प्रदेश के अपर मुकि सचीव स्वास सिक्षायम चिकिस्सा अमित मोहन प्रसाद ने कोविड वैक्सिनेशन के साथ कुरोना काल में जिन्दगी गवा चुके चिकिस्सकों के परिजनों को उचित मुआफजा और नौक हीरता से ले रही है गोरकपुर पुलिस एससपी ने कहा सभी प्रात्ना पत्रों का होगा निस्तारण शाशन की निर्देश पर अब हर ग्राम पंचायत भावर में एक कम्प्यूटर ओपरेटर की की जाएगी न्यूकती डिपी आरो ने कहा कम्प्यूटर ओपरेटर की न्यूकती से सुद्रिर बनेगी ग्राम पंचायते हत्या के वान्चित एक अव्युक्त को रामगरताल पोलिस ने किया घरफतार घटना में प्रियुक्त लकडी का डंडा किया बरामत भीजा जील मुख्य विकास अधिकारी की अधिक्ष्टा में संपन्ही पर्फोर्मेंस ग्रांट समिती की बैठक पर्फोर्मेंस ग्रांट के तहत गावों में कारे शुरू करने के दिये निर्देश कुरकपूर में मंगलवार को मिले दो नय कुरोना संक्रमित मरीज जिले में कुरोना संक्रमित मरीजों की संख्या हुई 28 जुलाई तक प्रतम सड़क सुरक्षा सप्ता का गया जारा आयोजन आटियों ने कहा बस अटो चाल को सहित आम नागरिकों को सड़क सुरक्षा के प्रती किया गया जागरू नगराइट नेकिया सिंहडिया चेतर के जल भराओ वाले चेतरों का इस थलिया निरक्षड पम्पों के द्वारा जल निकासी की कराई वेकल पिक वेवस्था कहा जल्द होगा चेतर के जल भुराओ की समस्या का समधान गुरगपुर विश्वद्याला के बिये और अन्तिव वर्ष की वार्षिक परिक्षाएं हुई शुरू नकल वहिन परिक्षा के लिए परिक्षा के अंडरों पर लगाए गये हैं CCTV कैमरे गुरगपुर विश्वद्याला के IT सेल द्वारा आउनलाइन की जा रही है निकरानी ऑपरेशन नया के तहत SSP ने रामगरताल थाने पर वातकारियों और विवेचिकों के साथ की बैठक लंबित मुकद्मों के निस्तारर के दिये निर्देश जनपत में जिलास्पताल सहितकुल 74 किंद्रो पर 6408 लोग को किया गया कोविट का टीका करल प्रतम डोज लेने वालों में 4493 तथा सेकंड डोज लेने वालों में 5915 लोग रहें शामिल सेमो ने कहा खत नहीं हुआ है कुरोना अवश्र लगवाएटी का जीत का प्रतम सड़क सुरक्षा सपता के तहत सेव लाइफ फाउंडेशन के द्वारा बस ट्रक ट्रेंपो चालकों को दिया गया वर्चुल प्रसिक्षन सड़क सुरक्षा के प्रती किया गया जागरू जिलास्पताल में बढ़ी रैबिस के इंजेक्शन लगवाने वालों की क्या SIC ने कहा जिलास्पताल में पर्याप मात्रा में उपलब धकुत्ता एवं साप काटने का एंटिडोज इंजेक्शन पेट्रोल डीजल तदा खाद पदार्तों के बड़े दामों को लेकर प्रगती शील समाजवादी पार्टी लोहिया के कारकरताउने सिटी मजिस्ट्रेट के माध्यम से रास्पती को प्रेसिद किया ग्यापन महंगाई पर रोक लगाने की की मांग और कोरोना संक्रमड पर प्रभावी लगाम लगाने के उद्दे से शाषन की द्वारा लगाए गया आंशिक नाइट करफ्यू का मंगलवार को भी रहा असर स्पी सिटी ने कहा रात्री दस बुजे के बाद रहें घरों में नाइट कर्फ्यू का करे बालन रहें सुरक्षित